किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। रविंद्र कुमार, डॉक्टर रविंद्र कुमार और उनकी टीम ने एक बहुत अच्छी गन्ने की प्रजाति सी ओ पंद्रह जीरो तेईस विकसित की है, जो अभी रिलीज़ कर दी गई है और यह वैरायटी सामान्य किसानों के बीज वितरण के लिए उपलब्ध है। देख सकते हैं कि गन्ने की लंबाई बेहतर है, अगोला काफ़ी अच्छा है, एक गन्ने का वज़न काफ़ी बेहतर है। और अगर टिलरिंग की बात करें, यानी गन्ने में ब्यात की बात करें, यहाँ पर आप ध्यान से देखें बहुत अच्छी टिलरिंग है और गन्ने की जो पत्तियाँ हैं उनकी लंबाई अच्छी है, ओरिएंटेशन बेहतर है। ऐसी पत्तियों को देखकर आप ये कह सकते हैं कि इसमें फोटोसिंथेसिस अच्छी होगी, जिसके कारण गन्ने की मोटाई अच्छी होगी, लंबाई अच्छी होगी और गन्ने का वज़न अच्छा होगा। इन तीनों चीज़ों से मिल करके ये बनता है कि गन्ने का उत्पादन कितना होगा। यह वैरायटी आप इसकी तुलना सी ओ जीरो दो सौ अड़तीस से कर सकते हैं। लंबी पोरी की वैरायटी है, हरा रंग लिए हुए है, आँखें गोल और छोटी आँखें हैं, पोरी लंबी हैं लेकिन सभी पोरी लगभग ऊपर से नीचे तक बराबर हैं, यानी इंटरनोड इंटरनोड में ही शुगर सिंथेसिस होकर के स्टोर होती है, जिससे गन्ने का वज़न बढ़ता है। अच्छा जमाव भी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगभग सभी आँखें जो पोर्ट्रे में लगाई गई हैं वो सभी आँखें जनरेट की हुई हैं। पोर की लंबाई यहाँ पर आप देखें बिल्कुल बराबर है। ये खेत में लगा हुआ गन्ना है पंद्रह जीरो तेईस का, जिसमें सूखी पत्तियाँ लगभग स्वयं छूट जाती हैं। एक अच्छी क्वालिटी मानी जाती है अगर सूखी पत्तियाँ स्वयं छूटें। यह एक ऐसी वैरायटी है जो सी ओ जीरो दो सौ अड़तीस जो बहुत अच्छा उत्पादन देती थी और बहुत अच्छी जिसमें शुगर की रिकवरी रहती थी पूरे सीजन में, वह गुण इस वैरायटी में सी ओ पंद्रह जीरो तेईस में है। इस वैरायटी में अक्टूबर से लेकर के मई तक, यानी एक लॉन्ग ड्यूरेशन तक शुगर का कंटेंट बेहतर है। करीब पाँच प्रतिशत यानी फाइव परसेंट शुगर रिकवरी इस वैरायटी में in comparison to C O zero दो सौ अड़तीस अधिक है, जिसके कारण जो अभी तक शुगर की रिकवरी लगभग बारह के आसपास रहती थी, बारह से लेकर के बारह चौवन हाईएस्ट शुगर रिकवरी है यूपी की, ट्वेल्व पॉइंट फाइव फोर प्रतिशत, जो कि गत वर्ष मिर्जापुर चीनी मिल ने प्राप्त की थी। इस लेवल से भी बढ़ कर के रिकवरी इसमें आने की संभावना है। करीब तेरह प्रतिशत, तेरह से चौदह प्रतिशत तक रिकवरी प्राप्त की जा सकेगी आसानी से। यानी जो शुगर्स के, शुगर के गोदाम हैं वो और भरे होंगे और बेहतर उत्पादन होगा। गन्ने की बधाई इसमें आवश्यक है। गन्ना चूँकि मीठा है, थोड़ा सा सॉफ्ट है, तो इसकी बधाई आवश्यक है। यानी जब गन्ना अच्छा होगा तो उसकी देख रेख अगर आप बेहतर करेंगे तो गन्ना उत्पादन भी बेहतर देगा, पेड़ भी अच्छी होगी और पौधा भी अच्छा होगा।
जो इस वैरायटी की एक ख़ास बात है वह यह है कि इस वैरायटी में अगर हम अक्टूबर में चीनी मिलें चलाना चाहें तब भी रिकवरी अच्छी होगी, जिससे शुगर का जो क्रशिंग का सीज़न है इसको लंबा किया जा सकता है। और किसानों के लिए ये वैरायटी इसलिए फ़ायदेमंद होगी, जब अक्टूबर में हम शुगर मिल्स को चलाएंगे तो चाहे पेड़ी का गन्ना हो और चाहे पौधे का गन्ना हो, उसमें हम इंटरक्रॉपिंग कर पाएंगे, उससे पेड़ी भी बेहतर होगी और साथ ही में जो एक सीजनल इंडस्ट्री, शुगर इंडस्ट्री को कहा जाता है, उसमें एक लॉन्गर ड्यूरेशन तक जो हमारी कैपिटल लगी हुई है, मशीनरी लगी हुई है, मैन पावर लगी हुई है, उसका बेहतर यूटिलाइजेशन काफ़ी दिनों तक हो पाएगा और ज़्यादा इथेनॉल हम बना पाएंगे। एनर्जी के क्षेत्र में हम और ज़्यादा आत्मनिर्भर हो पाएंगे। जो पर एकड़ हमारा शुगर का प्रोडक्शन है वह बढ़ेगा, इथेनॉल का प्रोडक्शन बढ़ेगा और साथ ही में जो गन्ने का उत्पादकता है वह बढ़ेगी। और इन सब चीज़ों के बेहतर होने से अगर शुगर रिकवरी ज़्यादा आती है तो ये आप विश्वास करें कि शुगर रिकवरी बढ़ने से चीनी मिलें भी सक्षम हो पाती हैं कि ज़्यादा गन्ने का मूल्य भी दे पाएंगी। यहाँ एक विशेष बात आप देख पाएंगे कि बहुत अच्छी टिलरिंग हुई है, यानी अगर रेटून की बात करें तो पंद्रह जीरो तेईस की रेटून भी अच्छी होगी। पेड़ी और पौधा दोनों मिला करके किसान भाइयों की उपज अगर बराबर आए तब गन्ने का उत्पादन बेहतर होगा। यहाँ पूरा सुंदर प्लाट आप देख सकते हैं किस तरीके से इसकी टिलरिंग हुई है। और इस तरीके से यहाँ संस्थान पे कैविटी यानी जो आपकी बॉर्डर होती है इसमें भी गन्ना उगाया गया है। चूँकि ये वैरायटी आज जानकारी ये प्राप्त हुई कि रिलीज़ कर दी गई है सामान्य कल्टीवेशन के लिए, सामान्य किसानों में इसका वितरण करने के लिए। इस गन्ने की प्रजाति का बीज किसान भाइयों हम कमेंट बॉक्स में आप अगर इसकी डिमांड करेंगे हम आपको बताएंगे कहाँ से मिल पाएगा। और ऐसे किसान जिन्होंने इसको पहले से बो रखा है वह भी कमेंट बॉक्स में इस चीज़ को डालेंगे अपने मोबाइल नंबर के साथ में कि वह बीज कब तक उपलब्ध करा पाएंगे। जो गन्ना शोध संस्थान है वहाँ से भी यह बीज मिल पाएगा। ये चूँकि वैरायटी करनाल से डेवलप हुई है और डॉक्टर रविंद्र कुमार और उनकी टीम ने अथक मेहनत करके इतनी अच्छी प्रजाति, इतनी अच्छी किस्म, शीघ्र किस्म गन्ने की विकसित की है। इसके लिए हम उनको बधाई देते हैं किसानों की ओर से। और ये हमारी शुभकामना है कि यह प्रजाति एक नया गन्ने में क्रांति लाएगी, जिस तरीके से सी ओ जीरो दो सौ अड़तीस की वजह से काफ़ी ज़्यादा गन्ने को उत्पादकता हो और चाहे चीनी का पड़ता हो उसमें एक बढ़ोतरी देखी गई है। उसी तरीके से यह वैरायटी उस काम को और आगे बढ़ा पाएगी, इस आशा के साथ में इस गन्ने की प्रजाति का विकास किया गया है।
किसान भाइयों से अनुरोध है, यहाँ पर हमने शार्ट में अभी दिखाया है कि किस तरीके से सिंगल बड से पोट्रे में गन्ने की पौध को तैयार किया जा सकता है। ये गन्ना शोध संस्थान से पोट्रे भी आपको पोट्रे में जो पौधे उगाए गए हैं यह भी उपलब्ध हो पाएँगे, जिसको किसान भाई ले पाएँगे। किसान भाई इनको स्वयं भी तैयार कर सकते हैं, चूँकि बीज अभी कम उपलब्ध रहेगा। तो मेरा अनुरोध है कि जब भी बीज आपको मिलता है तो इसको सिंगल बड से बुआई करें, यानी एकल आँख से बुआई करें। एकल आँख में ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता रहती है कि सीधा गन्ना कटे। अगर आप ज़मीन में सीधे सॉइल बनाना चाहते हैं तो लंबी पोर काट लें। अगर पोटरे में बनाते हैं तो डेढ़ इंच की पोर काट लें। फिलिंग मटेरियल का यूज़ करके जिस तरीके से यहाँ पे दिखाया गया है इसको रखें। पॉलीथीन से अगर ढक देते हैं या गनी बैग से ढक देते हैं तो फुटाव जल्दी हो जाता है, स्प्राउटिंग जल्दी हो जाती है। इस तरीके की नर्सरी आपकी तैयार हो जाती है। फिर इनको डेढ़ फीट की दूरी पर लाइन में और पाँच फीट की दूरी पर लाइन से लाइन में और पौधे से पौधे की दूरी डेढ़ फीट पे लगा करके अच्छी तरीके से आप कंट्रोल्ड कंडीशन में गन्ने की बीज की तैयारी कर सकते हैं। अभी हाल फ़िलहाल मैंने चौदह दो सौ एक के बारे में बताया, तेरह दो सौ पैंतीस के बारे में बताया। मुझे लगता है ये वैरायटियाँ अच्छी प्रजातियाँ हैं, इनका आप बो करके फ़ायदा उठाएँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।